नमस्कार दोस्तों अनन्द स्टडी ओनलाइन चनल में आप लोग का स्वागत है तो CISF का नया भरती आ चुका है याने कि सभी लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे तो क्या होगा इसा क्रेटेरिया मतलब सिलिवस क्या होगा इसका सेल्वी क्या होगा रिलेक्सेशन क्या होगा एज क्या होगा एज कब से काउंट किया जाएगा सभी चीज आपको हम इस वीडियो में बताने वाले है तो ध्यान से इस पूरे वीडियो को अपलोग देखिएगा तो देखिए दोस्तों टोटल पोस्त जो यहां पर निकला है CISF Head Constable Ministerial और ASI को मिला करके टोटल पोस्त 540 से आप लोग को देखने को मिलेगा जहां पे Head Constable Ministerial का अगर बात करें तो 418 पोस्त सिर्फ Head Constable Ministerial के लिए है और ASI के लिए असिस्टेंट सम इंस्पेक्टर के लिए यहां पे 122 पोस्त दिया गया है तो ज़्यादा तर लोग जो अपलाई करेंगे वो Head Constable Ministerial के लिए करने व लगने वाला है तो जल्दी से जाकर क्या आप लगी इससे जरूर अपलाई करिए ताकि सर्वर फिल बाद में ना हो बात करते हैं फॉर्म फी कितना लगने वाला है तो जेनरल हो गया IWS हो गए OBC कटेगरी जितने भी हो गया उनको 100 रुपय लगने वाला है अगर आप साइ बीज में आप जाएंगे तो 18 सुरूर और मैक्सिमम जो होगा रिलेक्सेशन के साथ हाएगा जिसमें जेनरल EWS हो कोई भी छूट नहीं देखने को मिलेगा 18 से 25 साल तक के जो भी जेनरल EWS के कंडेट है वो इस फॉर्म को अपलाई कर सकते हैं यानि CISF हेड कोंस्टेवल के फॉर्म को अपलाई कर सकते हैं और आगे चलके देखेंगे 18 से 28 तक जिसमें 3 साल का छूट जो है यहाँ पे OBC के कंडेट को देखने को मिलेगा अगर बिहार में है तो EBC और BC जो भी है उन सबको 3 साल का छूट देखने को मिलेगा और यहाँ पे अगर हम बात कर लिए 18 से 30 यानि की 5 साल का छूट जो है SCST को देखने के मिलेगा 18 से 30 तक अगर वो है तो इस फॉर्म को अराम से वो अपलाई कर पाएंगे अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं एज काउंट को समझते हैं क्योंकि सबसे वड़ा कन्फूजन यही होता है आप लोग का एज काउंट में द अगर हम डिरेक्टिस का सेलेक्शन प्रोसेस देखने का प्रयास करते हैं कि CISF एड कोंस्टेबल का और ASI का सेलेक्शन प्रोसेस हो क्या होगा कैसे कैसे इसमें एक्जाम लिए जाएंगे तो ध्यान से देखिएगा सबसे पहले क्या होगा ना आप लोग का PET, PST लिए जा जाएगा जहां पे आप लोग से रन फिंग लिया जाएगा है हाईट में आपको बताते है केसे कितना होगा वहां पे आप लोग का हाइट में करते हैं। जो भी मतलब आपके पास है प्रूप के तौर पर वो सारा चीज आपसे चेक किया जाएगा पहला यह हो गया उसके बाद आप लोगा क्या होगा रिटेन एक्जाम का डेट दिया जाए कि रिटेन एक्जाम इस डेट में और इससे पहले आप लोग का एडमिट कार आजाएगा रिटेन एक्जाम की आथार पर होगा कितना स्कोर आप इसमें किया है उसका क्या होगा मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा तो यह चीज आप समझ गए अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं कि इसका डीटेल में क्या है और उसको समझते हैं यहां पे थोड़ाँ सा तो recommend organization जो है वो CISF Central Industrial Security Force के नाम से है जिसका full promote होता है CISF का और उसका देखें कि पोस्ट नेम जो निकला है इसमें head constable ministerial के लिए निकला है और assistant inspector अस्टेनो के लिए यह तो आपको हम बता ही दिये और advertisement संख्या यहाँ पे 22 का होगा और आगे हम देखते हैं क्या है इसमें vacancy क इतना निकला है तो 540 यह आपको बताएं दिये अगर salary slip pay scale का बात करते हैं तो यहाँ पे head constable ministerial के लिए 25,000 लगवख 500 से शुरू होगा और 81,100 तक लाश्ट जाएगा इसका salary तो कापी अच्छा salary है दोनों में अच्छा salary है ज्यादा salary आपको head constable ministry में देखने के मिलेगा ज job location अगर देखेंगे तो all India में कहीं भी आपको job करना पड़ सकता है क्योंकि all India की ही vacancy है कहीं से भी लोग इसको apply करेंगे तो कहीं भी आप लोग का job दिया जा सकता है कोई दिकत भी इसमें नहीं होगा आप लोग को काफी अच्छा job है बैठा हुगा job है यानि कि आप बैठ इसका कैसा होगा यह थोगा सा confusion में भी बना हुआ है लेकिन संभबता maximum chance है कि इसका exam आज तक जो होते आया है वो offline होते आया तो offline है इसका exam होने का संभाबना पूरा पूरा बन रहा है आगे हम देखते हैं क्या है इसे संबंदित तो application fee वेगर आपको हम बता ही किए कि 100 रु जो है apply soon होगा जो कि आपको मेरे चैनल ASO Ananda study online के चैनल पर आपको बता दिया जागा तो आपको क्या करना इसे जूड करके रहना यानि कि subscribe करके लाइक विगरा करके इससे रहना है और चैनल को हमेशा watch भी करते रहना है आगे दिखते हैं क्या है इसे संबंदित बात अब आ यहां पर देखेंगे ASI के लिए assistance inspector के लिए vacancy जो 122 है जो कि 12th pass आप लोगो होना जरूरी है यानि कि अगर 12th pass कर लिए है तो आप इस form को भर सकते है और इंडिया के विकेंसी है और साथ में आपका अगर 10 हो मजबूत है तो आप इस form को डालिए जरूर डालिए और head customer ministerial मे देखेंगे तो 418 वेकेंसी निकला हुआ है जो कि 12th pass पर रही है और इसमें typing खोया जाएगा Hindi और English typing वह हम आगे बात करते हैं कि क्या डिटेल है उससे समंधित और यहां पे अगर हम बात करते हैं अब number of post से समंधित कि कितना post इसमें निकला है जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है तो यहां पे अगर हम बात कर लें ने वो पोस्ट जो कि असिस्टेंट समिस्पेक्टर ASI के लिए स्टेनोगराफर के लिए है तो यहां पे देखेगा सब सीच का नीचे में लिखा गया है मतलब यूर जेनल का देखेंगे तो डिरेक्ट मेल का जो है 40 सीट दिया है और यहां पर देखेंगे फिमेल का चे सीट दिया गया किसमें और ए स्टी में हम बात करेंगे तो यहां पर 13 सीट है मेल मेर एक सीट है फिमेल में अपका फिमेल में तो यहाँ पे total seat जो हो जाएगा mail के लिए आपका समिस्पेक्टर में मतलब अस्टेनोग्राफर में 94 हो जाएगा और female के लिए 10 हो जाएगा और कुछ post जो है departmental दिये गा है मतलब जो पहले से job कर रहे हैं उनके लिए है तो 18 seat reserve है तो total कितना हो गया है 122 यहां पर हो गया है आगे चलके हम head constable का जो form भरेंगे उनको समझना है कि head constable ministerial में कितना दिया गया है आप लोग के लिए तो अगर जेनरल है तो 132 दिया गया है mail के लिए अगर आप लोग जेनरल में female है तो 17 दिया गया है आप लोग का जेनरल के लिए और SC में देखेंगे 47 दिया गया है mail के लिए पांस दिया गया है female के लिए और यहां पर departmental का अलग से आप देख लिए गया है और यहां पर देखेंगे test दिया गया है SC में mail के लिए स्टमें और 2 दिया गया है स्टमें है और हम बात करें तो 86 आपे लोका मेल का दिया गया इपुक्त को दिफंटिनियो होगा उससे पहले आपको हम बतायाते हैं कि जो आप लोग का क्राइटेरिया है यानि कि आप लोग से जो लिया जाएगा टेस्ट लिया जाएगा स्केल टेस्ट के माध्यम से उसमें और भी क्या डिटेलिंग है वो समझिए क्या होगा तो बराभी रखा गया है कहीं से भी आप बराभी पास है यानि कि थर्ड डिविजन फर्स डिविजन सेकेंड डिविजन कुछ भी है तो आप इस वंग को भर पाएंगे कोई भी दिक्कत ने है इसके साथ आब एदक को टाइपिंग की नौलेज भी होनी चाहिए य मतलब 10 प्लस टू का डिगरी आपके पास होना चाहिए किसी भी रिखो गनाइज बोर्ड के इन्वर्टिटी के दौरा और यहां पर देखेंगे वहां पर कुछ एक्स्ट्रा स्कील जो आपको डिक्टेशन 10 मिनट का आपको 80 पर मिनट चाहिए तो यहां पर देखेगा आप आपको यहां पर कुछ बोला जाएगा वहां पर असी वर्ड लिखना एक मिनट में आपको असी वर्ड लिखना होगा यह चीज आप लोग में होगा अगर आप जानते होंगे स्टेनोग्राफर के बारे में अगर त्यारी करते होंगे तो और यहां पर ट्रांस्क्रिप्शन भी दिया जाएगा आप लोग से इसका भी टेस्ट लिया जाएगा पचास मिनट इन इंग्लिस और 65 मिनट इन हिंदी में वह on the computer लिया जाएगा तो यह चीज़ आप लोग समझ गए इससे संबंदित और हम आगे अगर चलते हैं इसमें देखते हैं हेड कॉंस्टेवल में क्या है इसका क्रेटरिया तो यहां भी 10 प्लस टू में आप इसको भार सकते हैं कोई दिकत नहीं है रिकोनाइज बोर्ट इन्वर्सिटी को एक्युवैलेंट होना चाहिए और आप इसको डाल पाएंगा फर्स डिविजन से थर्ड डिविजन है तो तो को चुन सकते हैं यानी हिंदी कि हैं आप एंग्लेज किया है जो भी आपका पर कर सकते हैं हिंदी टाइपिंग है तो तीस वर्ड पर मिनाट किया आप लोग से तो यह चीज आप लोगों पहले से अपने अंदर's कुल को करशी होगा तो दीकत आप लोग से नहीं आंग और आगे अगर बात करते हैं यहाँपे, तो सबसे पहले आप बात करना होगा सिलेबस पर इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, यानि कि एक्जाम पैटर्न सबसे पहले तो आपका PEHT, imin Marti हो जाएगा, मतर्ब किसी के लिए, के लिए CM होगा यानि कि आगर आप डालते हैं HCM के लिए form डालते हैं या आप डालते हैं ASI के लिए डालते हैं तो दोनों का जो मतलब physical efficiency test होगा physical होगा वो CM होने वाला है physical में क्या क्या होगा तो height weight test बेकर ना पा जाएगा आपसे वो दोनों के लिए होगा और return भी दोनों के लिए सेम होगा आप लोग का जो decide होगा कि आप च्वाइस के अनुसाइड होगा कि आप किसमें पास की हैं आपका किसमें सबसे दा नंबर है उसके अनुसार आप लोग को कोई आप लोग को लगाना है और दो घंटा का समय भी आपको दिया जाएगा और परती एक कोस्टन एक नंबर का होने वाला ठीक है और निगेटिव मार्किंग नहीं है तो कोई भी दिकतने है सभी कोस्टन को आप लोग जरूर लगा और आगे बात करने कि mode of exam क्या होगा तो यह आप लोग का नहीं लिया जाएगा इस चीस से आप लोग निस्टिंत रहिएगा आगे अगर हम चलते हैं कि किस सब्सक्राइब से कितने कोस्टन आना है जिस पर हम और भी डिटेल में एक वीडियो लेकर करके आएंगे जिससे आप लोग को बहुत ज्यादा के लिए होगा क इसका सब्सक्राइब कैसे आम लोग को त्यारी करना है आप नीचे कमेंट करिएगा तब जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो नीचे में आप लोग कमेंट करिए कि आप लोग इस वीडियो को चाहते हैं तो डिटेल वीडियो नीचे लिख करके कमेंट करिए दिलोड बनाएंगे सीलेबर्स का डेटेल वीडियो ठीक है सब्जेक्ट देखेंके कौन-कौन से कोशन पूछे जाएंगा आपसे अगर रिज्ञेंग अपलोग देते हैं तो यहां पर जेनेरल इंगलीज और हिंदी से कोशन आने वाला है यानि कि आप अगर इंगलीज पढ ब्याक्रम के मिलेंगे इंग्लिस करेगा तो इंग्लिस ग्रामर के क्लेंगे जिसमें से पत्चीस को सिंद आपको देखा जाएंगे पर ते को सन एक मार्व का फिर प्टीस से सांच में इंक्रूट्ट रहेगा वहां पर आप लोगों सब्सक्राइब और साथ में आप लोग से रिजनिंग काफी इजी पूछा जाएगा और 25 नमबर का होगा तो यह सीलिवर्स का वीडियो आप लोग अगर कंफ्यूज करते हैं तो आप लोग को हम एक न्यू वीडियो बना करके देंगे जिसमें हम पूरे अच्छे सीलिवर्स क कैसे पूछा जाता है अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो ठीक है तो यहां पर टोटल कोशन कितना हो गया 100 कोशन पूछा आएगा टोटल मार्स कीतना हो गया तो 100 मार्किंग नहीं होने के कारण आप लोग क्या करना है 100 में 100 आप लोग को टीक लगाना है ताकि टेस्ट यानि टाइपिंग हो गया च्टेन हो गया जो आप भरेंगा उसके लिए आएगा फिर मेडिकल के लिए आएगा उसके बाद आप लोग का मेरेट लिस्ट बनेगा तो यह सलेक्शन प्रोसेस तो आपको हम पूरा बताएं दिये और उसमें हम देखते हैं कि जो सबस देखेंगे तो 77 सेंटी मीटर बीना फुलाएं हुए और फुला करके 82 सेंटी मीटर का आप लोग को क्या चाहिए? तो यह चीज़ समझ गया और अलग से हाइट का बेवस्था ST के लिए अलग से किया गया है वो क्या है तो 162.5 cm का जो मांग किया गया है थोड़ा सा छूट इनको दिया गया है लगवग यहाँ पर देखेंगे अरहाई सेंटीमीटर का हाइट में यहाँ पर 162.5 cm इनको दिया फीमेल है तो उनको 150 cm ही हाइट मांगा गया है जो कि काफी अच्छा है यहाँ पर ST कन्रेट वालों को दिया गया तो यह चीज़ भी आप समझगे हाइट से समझगे ता अपना हाइट आप लोग देखेगा जो हम बता रहे हैं और रिलेक्सेशन हम देखते हैं कि बाकी अग को सेम यहाँ पर दिया गया इन लोगों का भी खास करके देखेगे यहाँ पर 112-2005 cm का यहां पर मांग किया गया है और चेस्ट में 47 cm कम से कम और फुला करके बिरासिए यानि कि 5 cm का फुलाव उनको भी चाहिए और चेस्ट में सिर्फ मेल और फीमेल का अगर हम हाइट का बात करने तो 150 cm यहाँ पे इनको क्या किया गया है दिया गया है उम्मीद है हमको कि यह सब चीज आप बहुत अच्छे समझ पाया होंगे और यहाँ पे यह सब चीज आपको बता ही दिये तो टोटल चीज जो आपका संबन्दित था CSF, Head Constable से, Ministerial से आपका और ASI से तो वो सब चीज आपको हम बताने का परियास किये और उमीद है आप लोग काफी अच्छे से सब चीज को समझ पाया होंगे और अगर नहीं समझ तो एक पर और इस वीडियो को दुबारा डिपिट कर लिजे कोई भी दिकत नहीं है सबसे पर वीडियो लाने के लिए कि किस पर निस्ट वीडियो बनना चाहिए यानि किसका जो रिटेन एक्जाम आप लोग को हम बताये और वी डिटेल में चर्चा उस पर हम करेंगे यानि कि कौन-कौन से सब्यक्ट से कोशन पूशे राएंगे और कहां-कहां से कोशन आएगा कोशन फोकस आप लोग को करना पड़ेगा तो उम्हीद है आप लोग समझ पाएंगो तो उसे कमेंट जरूड करेएगा और जूड करकर रहेएगा लाइक शेयर भी कर दिजेगा तो फिर मिलेंगे आपके साथ नेस्ट वीडियो में जिसे नए टोपिक के साथ तब तक के लिए आ झाल